मुझे बहुपाल के एक शायर है आचारिय निशाज जी उनकी दो पंक्तिया आचानक याद आई उन्होंने कहा कि शब्दों को अधरों पर रख कर दिल के भेदना खोलो आधर्णिये तारादीदी बैठी हैं शब्दों को अधरों पर रख कर दिल के भेदना खोलो मैं नजरों को पढ़ लेता हूं तुम नजरों से बोलो तो मुझे लगता है कि जहां नजर की जुबान पढ़ लेते हैं उस भाव को उन्होंने अपनी शायरी का रूप दिया और लीजिये मित्रों में क्रम आगे बढ़ाते हुए अब उस बड़े रचनाकार को आमंत्रित करता हूं सतेंदर जी ने बीडा उठाया और उन्होंने उस बीडे में अपने रंग भरने का कारिय किया ऐसे राज कौशिक जी यहां उपस्थित हैं आप सबके चिर परिचित हैं पूरी दुनिया की महबबते हैं उनके खाते में दर्ज हैं मुरारी बापु उन्हें बहुत स्नह करते हैं और वो स्नह करते हैं उनकी शायरी के कारण उनके स्वभाव के कारण कहीं लिखा राहत इंदौरी सहाब ने ये अलग बात है चुपचाप खड़े रहते हैं फिर भी जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं ऐसे लोगों से मिलता है हमारा शिजरा जिनकी ठोकर में कई ताज पड़े रहते हैं तो मैं समझता हूँ कि उस ताज का जो राज है उस राज का नाम राजकोशिक है तो एक बार जड़ा स्वागत कर दीजिएगा भरपूर मन के साथ राज भाई की कभीताओं के लिए शायरी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद परविन भाई संतोष जी बार बार कह रह रहे हैं तब यह ठीक नहीं है तब यह ठीक नहीं है तो अगर ऐसा कुछ होता हो प्रविन भाई के 5-5 मिनट हम सब लोग पढ़ ले फिर संतोष जी को सुन ले और उसके बाद फिर हम लोग जितने भी पढ़ने वाले हैं क्योंकि उनकी तब यह ठीक नहीं है बार बार कह रहे हैं तो जाहिर है तो हम बस 5-5 मिनट अब लेके और 5-5 मिनट दूशरे राउंड में सुना देंगे मैं सबसे पहले सदिन्र भाई आपका विशेश तोर पर आभारी हूं कि आपने इतना बड़ा उठाया हिंडन नदी जो हमारे देखते देखते नदी से नाला हो गई उसकी तरफ आपने का ध्यान गया और आप सब का ध्यान दिलाने के लिए आप यह आईजन कर रहे हैं हिंडन महाउस्साव आदरने पवन जी आप बैठे हुएं जिन्दकी की एक दिशा ये भी है और जिन्दकी की दूसरी दिशा ये भी है के संतोषदा बैठे हुएं जिनने गीत रिशी कहा जाता है अदब की दुनिया के फकीर परवास साब बैठे हुएं कुमर बेचेन साब बैठे हुएं और सामने पवन सीनाजी बेटे ही हुए हैं संत एक दाराण शिंगार की दरफ जा रही है और एक वियोग की दरफ जा रही है अतुल जी और बीच मैं खड़ा हूं और समय बहुत कम है अतुल जी कहरे है अब तो आप बात समालने हो बात तो ठीक है अतुल जी यह मैंने आप से सीगा आगे बात समालने नी चाहिए बाद में तो लेकिन क्योंकि ना तो उदीदा जी कहीं जा रहे ही ना अलपना जी कहीं जा रहे ही ना मुम्ताज जी कहीं जा रहे ही संतोज जी को जल्दी है थोड़ा तो उनकी तबयत भी ठीक नहीं है तो मत सोचो के मांगूंगा यह खाली हाथ मेरे देख मत सोचो के मांगूंगा यू खाली हाथ है मेरे मैं सब कुछ बांट आया हूँ वाह बहुत अथे वाह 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 यू खाली हाथ है मेरे मैं सब कुछ बांट आया हूँ और इसी तवियत का एक मतला देखेगा के खुद क ऐसे भी कुछ तराशा है खुद को ऐसे भी कुछ तराशा है जो बटोरा नहीं वो बांटा है खुद को ऐसे भी कुछ तराशा है जो बटोरा नहीं वो बांटा है और चोट पर चोट दे के ये पूछा चोट पर चोट दे के ये पूछा दर्द पहले से कम के ज़्यादा है चोट पर चोट देके ये पूछा कि दर्द पहले से कम के ज़्यादा है और एक मतला और एक शिर दिखेगा कि सारी कोशिश मुझे हराने की भाया ये वो धारा है जो आप समने बैठे हैं पीछे ये फकीर बैठे हुए है, सारी कोशिश मुझे हराने की, बात इतनी सी है जमाने की, और कुछ तो मेहनत ही कम हुई मुझे से, कुछ हवस भी ना थी कमाने की, कुछ तो मेहनत ही कम हुई मुझे से, कुछ हवस ही ना थी कमाने की, हमारी बीच छोटे भाई आशुतो शगने होतीरी बैठे हुए है, देनिक जागरन के बिरोचीफ है, बहुत-बहुत स्वागत, और मैं एक नाम विशेश तोर पर लेना चाहता हूँ, दोस्तों जैसे स्वागत विशेश तोर पर आकर करना चाहता हूँ, तो थोड़े देर बाद जब भी परवीन भाई सहमती देंगे, वो आएंगे और संदोश दा का, और वो सम्मान, मतलब सूखा नहीं होगा, सम्मान जरस होता है, ऐसे ही होगा, तो आके तर मैं बहुत-बहुत आपका, पवन जी देखेगा, एक मतला और एक शेरोड देखिया कि, अब अदुल जी ये सब चीज़ आपके हाथ में, आप इसे रूखा सूखा कर लो, या गीला कर लो, एक मतला में आपकी नजर करता हूँ, एक कवी हिर्देख शायर आपको किस नजरिये से देखता है, ज आपके साथ जो गुजारी है, उतनी ही जिन्दगी हमारी है, और उनकी आखों पे शेर लिख लिख कर, हमने उनकी नजर उतारी है, उनकी आखों पे शेर लिख लिख कर हमने उनकी नजर उतारी है और एक देखेगा कि नमी आखों में होटों पर सदा मुस्कान होती है नमी आखों में होटों पर सदा मुस्कान होती है जहां में इश्क वालों की यही पहचान होती है नमी आखों में होटों पर सदा मुस्कान होती है, जहां में इश्क वालों की यही पहचान होती है, और किसी भी पेड़ से मैंने कोई पत्ता नहीं तोड़ा, कभी माने कहा था ये, कि इन में जान होती है, किसी भी पेड़ से मैंने कोई पत्ता नहीं तोड़ा, कभी माने कहा था ये, कि इन में जान होती है, और एक मतला और चंद अशार देखेगा दोस्तों के, कोई उचा ठिकाना चाहता हूँ, हुदीता जी, कोई उचा ठिकाना चाहता हूँ, तुम्हारे दिल में आना चाहता हूँ, कोई उचा ठिकाना चाहता हूँ, तुम्हारे दिल में आना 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 आना चाहता हूं और सतेंद्र जी तुम आने की खबर जूटी ही भेजो तुम आने की खबर जूटी ही भेजो मैं अपना घर सजाना चाहता हूं और दोस्तों एक शेड़ देखेगा कि ये बच्चों को दुआ देदो पिता जी बात बहुत साधारन सी है लेकिन समझ में आ जा कि बच्चों को क्या बनाएं, कैसा बनाएं, मैंने अपने पिताजी से दुआ माँगी है, ये बच्चों को दुआ दे दो पिताजी, उन्हें तुमसा बनाना चाहता हूँ, वो नए जमाने का शिर देखेगा दोस्तों, कि मुझे बाहर निकालो फेस्बुक से, मुझे बाहर निकालो फेस्बुक से, मैं सच में गुन गुन आना चाहता हूँ, और आफिर में घजल की चंद अशार, जैसा कि माहोले देखेगा दोस्तों कि, वो जिन्दगी में ना आया, शेर अच्छे हैं आपका आशिरवाद मिलेगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा वो ममता जी आप तो चल दी वो नहीं नहीं ठीक है अब आप समझ लिजेगा कि संतोषदा ने इतने अच्छे जेगी उस उमर में कैसे लिखे है आये मूण में और दादा जैसे जैसे मूड में आएंगे इस महफिल की रोना कि इस महफिल की उचाईएं और बढ़ती चले जाएगी तो एक बार जोड़दार तालिया संतोषदा जी के नाम से जैसे अभईया ने का संतोषदा भी है आनंद भी है वो संतोषदा आनंद है वो जिन्दगी में नाया, घजल में आया है, कहां पे पाना था उसको, कहां पे पाया है वो जिन्दगी में नाया, घजल में आया है, कहां पे पाना था उसको, कहां पे पाया है और शेर देखिए गासाब के बचाना कुछ भी तो कासा तलग लुटाया है कासाब सब समझते ही हैं भिक्षा पात्र फकीरों के बीच खड़ाऊ न बचाना कुछ भी तो कासा तलग लुटाया है तबा के हमने खिताबे फकीर पाया है बहुत अच्छे बचाना कुछ भी तो कासा तलग लुटाया है परवाज साब बचाना कुछ भी तो कासा तलग लुटाया है तब आके हमने खताब-फकीर पाया है और किया जहाने जो उसको ही सुनके रोते हो पंकज भाई किया जहाने जो उसको ही सुनके रोते हो किया जो तुमने अभी वो कहां बताया है किया जहाने जो किया जहाने जो उसको ही सुनके रहते हो किया जो तुमने अभी वो कहां बताया है और तमाम उम्र का एक दर्द दे दिया उसने तमाम उम्र का एक दर्द दे दिया उसने जरा सी देर मुझे देख मुस्कुराया है तमाम उम्र का एक दर्द दे दिया उसने जरा सी देर मुझे देख मुस्क राया है और उसे चुएं उसे देख उससे बात करें उसे चुएं उसे देख उससे बात करें उसे चुएं उसे देख उसे बात करें इन्ही मुरादों ने कितना हमें सताया है उसे देखें, उसे देख उसे चुएं, कि उसे देख उससे बात करें इन्ही मुरादों ने कितना हमें सताया है कहां पे वो जिन्दगी में ना आया घजल में आया है खैर, बहुत भुत धन्यवाद आपका मैं बस दो शेर और सुनाता हूँ क्योंकि ये कुछ बीच में करम टूट गया लेकिन खैर बहुत अच्छी घजल मुझे को लगती है पहली बार पढ़ रहा हूँ क्योंकि दोस्तों हर प्रोग्राम के बाद अतुल जी बैठो है मेरी क्लास भी ले जाती है बार वार ये की घजल क्यों पढ़ते हो तो मैंने पिछले दो तीन प्रोग्राम जो घंगरु वाली पढ़नी बंद कर रखी है भावी जी उसे नहीं पढ़ूंगा बिल्कुल नहीं घजल के चार अशार देखेगा जी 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 बिल्कुल ठेक क्या रहे है देखेगा साब के उन्हें तो दिल मेरे फिर क्यों सफाई देता है जिन्हें सही भी गलत ही सुनाई देता है उन्हें राजी भाई उन्हें तो दिल मेरे फिर क्यों सफाई देता है जिनें सही भी, गलत ही सुनाई देता है और ये सच है, बात भी मैंने कही थी धीरे से ये सच है, बात भी मैंने कही थी धीरे से मगर तुम्हें भी तो उचा सुनाई देता है ये सच है, बात भी मैंने कही थी धीरे से मगर तुम्हें भी तो उंचा सुनाई देता है और जगा ये ठीक है मैं आपकी भावना समझ रहा हूँ जगा ये ठीक है मेरा मका बनाने को जगा ये ठीक है मेरा मका बनाने को यहां से उसका मका भी दिखाई देता है जगा ये ठीक है मेरा मका बनाने को धन्यवाद दाना जगा ये ठीक है मेरा मका बनाने को यहां से उसका मका भी दिखाई देता है और मैं आने जाने के रस्ते भुला चुका कबके मैं आने जाने के रस्ते भुला चुका कबके कफस से मुझ को तू अब क्यों रिहाई देता है मैं आने जाने के रस्ते भुला चुका कब के कफस से मुझ को तू अब क्यों रिहाई देता है और इधर तो रोके बुरा हाल जा रहे हैं हम इधर तो रोके बुरा हाल जा रहे हैं हम उधर है वो जो के हसकर विदाई देता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों शुक्रिया बहुत धन्यवाद राजभाई का उन्होंने घुंगरु वाली तो नहीं सुनाई लेकिन अपने शब्दों के घुंगरु आप तक पहुचाए ये बटा बाट देश है बाद में दिला देंगे ये अनुभव है हमारा अकेला जी बहुत बड़े हमारे स्रेष्ट कभी थे कर दे बेटा काम तू भी चुपके से अब वो राजभाई सुना रहे थे ना तो बीच में क्या है कि एक खिलाली आदमी है बेटा तू भी आजा ये छोटी बिटिया बेटा है बच्चो बच्चे दुखं तो मुझे बच्चो के किस्से याद आजाते वो पिछले दिनों किसी ने एक बच्चे से पूछा तुम्हारा जन्म कहा हुआ था बोला जी तिरु अनन्तपुरम में बोले इस पेलिंग बताओ बोले फिर तो मैं गुवा में पैदा हुआ था तालिया बजाओ थोड़ी सी मुझे बीच में काम भी करना अब मैं आपको बता रहा था देखिए कि राजभाई सुना रहे थे राजभाई कौंचा शेर भूल गए थे वो एक शेर सुना रहे थे न तो पिर सुनाते सुनाते इन्होंने का चलो दूसरी सुनाता हूं तो क्या होता है एक खिलाडी आदमी की पहली पंक्ती तो उसे याद आगई अचानक दूसरी भूल गया लेकिन जंता को नहीं पता लग ने दिया उसने उसने कहा कि जमीन से आसमान तक आसमान से जमीन तक अब यह तो याद आगई दूसरी याद नहीं आ रही तो वो सोच रहे दूसरी क्या है और बोला जमीन से आस्मान तक, आस्मान से जमीन तक, दोस्तों पीसे वालों का भी ध्यान चाहूंगा कि जमीन से, आस्मान तक, जमीन से, दोस्तों, सुनने ना आप, जमीन, अब वो रीकॉल कर रहा है, जमीन से, जमीन से, जमीन से, जमीन से, आस्मान तक, आस्मान से, जमीन तक, तो सामने से एक श्रोता बोला रहे यह तो बता क्या है कभी बोला हवा ही हवा है हवा ही हवा है तो यह जो जमीन से आसमान तक की हवा है यह आज सब आप उसका आनंद ले रहें